Hello everyone, welcome to Reenu Math. इस वीडियो में हम 1296 का Square Root निकालना सीखेंगे। Square Root निकालने के लिए हम Prime Factorization मेथड का यूज़ करेंगे। Prime Factorization मेथड में नंबर को प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं और उसके फैक्टर्स पता करते हैं। फिर नंबर को फैक्टर्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखकर उसका Square Root फाइंड करते हैं। 1296 को डिवाइड करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले लिखेंगे 1296 यहाँ पर और डिवाइड करने के लिए ऐसे लैडर बनाएंगे। ये हमारा रफ वर्क है, इसमें हम डिवाइड करते जाएंगे। तो सबसे पहले मैं कुछ प्राइम नंबर्स जो हैं स्टार्टिंग के वो यहाँ पर लिख देती हूँ। तो 2, 3, 5, 7, 11, 13, ये सारे प्राइम नंबर्स हैं जिनको हम यूज़ करेंगे इस नंबर को डिवाइड करने के लिए। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 1296 जो है वो इवन नंबर है, तो इसको हम 2 से इजीली डिवाइड कर सकते हैं। तो पहला प्राइम फैक्टर होगा 2, तो 2 से हम इसे डिवाइड करते हैं। 2 टाइम्स 6 हो जाएगा 12। नेक्स्ट नंबर ड्रॉप करेंगे तो है 9, तो 2 टाइम्स 4 हो जाएगा 8, 1 बचा। अब हम नेक्स्ट नंबर ड्रॉप करेंगे 6, तो 2 टाइम्स 8 हो जाएगा 16। तो नंबर को 2 से डिवाइड करने के बाद हमें मिला 648। अब 648 भी एक इवन नंबर है, तो इसको हम फिर से 2 से डिवाइड कर सकते हैं। तो ये एक छोटा नंबर है, 3 डिजिट नंबर है, तो इसे हम यहाँ पर ही डिवाइड करते हैं। 2 टाइम्स 3 हो जाएगा 6, तो इसके नीचे 3 लिख देंगे। 2 टाइम्स 2 होता है 4, तो 2 लिख देंगे, और 2 टाइम्स 4 होता है 8, तो यहाँ पर 4 लिख दिया हमने। अब 324 भी एक इवन नंबर है, इसको भी हम 2 से इजीली डिवाइड कर सकते हैं। तो 2 टाइम्स 1 हो जाएगा 2, अब 3 में से 2 जाएगा तो 1 बचेगा, यहाँ पर 12 बन जाएगा। तो 2 टाइम्स 6 हो जाता है 12 और 2 टाइम्स 2 होता है 4। फिर से इसे हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं, तो 2 टाइम्स 8 हो जाएगा 16 और 2 टाइम्स 1 हो जाएगा 2। अब 81 एक ऑड नंबर है, तो इसके लिए हम नेक्स्ट नंबर से चेक करते हैं क्या हम इसे डिवाइड कर सकते हैं या नहीं। तो नेक्स्ट नंबर है 3, 3 से डिवाइड कर सकते हैं हम 81 को, तो 3 ले लेते हैं। तो 3 टाइम्स 2 हो जाएगा 6, फिर 2 बचेगा, ये 21 बन जाएगा, तो 3 टाइम्स 7 हो जाएगा 21। 27 को भी हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं, 3 टाइम्स 9 होता है 27, थ्री टाइम्स थ्री हो जाएगा नाइन और थ्री टाइम्स वन हो जाएगा थ्री। तो यहाँ पर हमने 1296 को पूरा डिवाइड कर दिया है। इसके सारे फैक्टर्स हमें पता चल गए हैं। अब हम इसको फैक्टर्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखेंगे। तो 1296 is equal to two times two times two times two times three times three times three times three. अब क्योंकि हमें Square Root फाइंड करना है तो हम दोनों साइड Square Root ले लेते हैं। तो ये Square Root साइन के नीचे आ जाएंगे दोनों सारे नंबर्स। अब Square Root निकालने के लिए हम जो भी अंदर नंबर है Square Root साइन के नीचे, उनको अगर हम स्क्वायर्स के फॉर्म में लिख लेंगे तो सारे नंबर जो भी स्क्वायर हैं तो वो बाहर आ सकते हैं Square Root साइन से। तो इसको हम दो दो के पेयर में लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा two square times two square times three square times three square. सारे ही स्क्वायर नंबर्स हैं, स्क्वायर नंबर्स का Square Root लेंगे तो नंबर मिल जाएगा हमें। तो ये सारे नंबर्स Square Root से बाहर आ जाएंगे। तो ये हो जाएगा two times two times three times three. तो टू टाइम्स टू होता है four, four times three twelve, twelve times three होता है थर्टी सिक्स। तो square root of one thousand two hundred ninety six आ जाएगा थर्टी सिक्स। ये हमारा फाइनल आंसर है, इसे हम बॉक्स कर देते हैं। तो इस प्रकार Prime Factorization मेथड यूज़ करके हम किसी भी नंबर का Square Root इजीली फाइंड कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग math वीडियोस के लिए मेरे चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.